हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और मेरी प्यारी प्यारी वीडियोस को एंजॉय कर रहे होंगे और अपनी क्लास के अंदर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे होंगे। तो जी आज हम स्टार्ट करने वाले हैं फाइनली चैप्टर नंबर थ्री, जो कि है biodiversity. <clears throat> Biodiversity, पहले हम इस लफ्ज़ को तोड़ तोड़ कर इसका मतलब समझते हैं, ठीक है, कि biodiversity एक्चुअली है क्या। तो ये बना है दो वर्ड से मिलकर, एक बायो एक डाइवर्सिटी, ठीक है। बायो का मतलब हम स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं और आप लोग अब इतने काबिल हो गए हैं मेरे लेक्चर्स देख देख कर कि आपको पता है कि बायो का मतलब तो भाई लाइफ होता है। अब डाइवर्सिटी मतलब डाइवर्स, मतलब वेरिएशंस, मतलब वैरायटीज़, मतलब कि लाइफ के अंदर कितनी डाइवर्सिटी है, कितनी वैरायटी है, कितनी ज़्यादा, उन चीज़ों को देखने वाले हैं हम। हम सिर्फ लाइफ तो हम कह सकते हैं कि लाइफ तो भाई एक बैक्टीरिया भी है, लाइफ तो भाई आ, कोई एक कीड़ा भी है, कोई छोटा सा इंसेक्ट हो सकता है, लाइफ तो कोई बड़ा एनिमल भी हो सकता है, कोई एक ट्री भी हो सकता है, कोई प्लांट भी हो सकता है। तो ये कितनी सारी वैरायटीज़ हैं, इनको डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के अंदर। हम बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, इंटरेस्ट लेके इसको अगर आपने पढ़ा तो ये चैप्टर आपका बेस्ट चैप्टर होने वाला है और आपके पास इस चैप्टर के ऊपर बहुत अच्छी ग्रिप होगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं कि इसके अंदर मेजर मेजर कॉन्सेप्ट्स हम कौन से पढ़ने वाले हैं। इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट कर लेती हूँ, जूम इन कर लेती हूँ ताकि आपको क्या हो जाए, दिख जाए। तो definition and introduction of biodiversity हम डिस्कस करेंगे। एम्स क्या है, आपका मकसद क्या है इसको क्लासिफाई करने का, किन उसूलों की बेस पे आप इनको क्लासिफाई करते हैं, ये पढ़ेंगे। हिस्ट्री क्या है क्लासिफिकेशन की, ठीक है ना, उसको डिस्कस करेंगे क्योंकि पहले टू किंगडम सिस्टम आया था, फिर थ्री किंगडम किंगडम सिस्टम आया था, फिर इसी तरह से फोर एंड then five, और अभी जो रिसेंट क्लासिफिकेशन है, ठीक है जी, वो फाइव किंगडम्स में हम क्लासीफाई करते हैं, लेकिन मेजर हमारे पास जो होते हैं वो जो होते हैं वही रहते हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे तभी आपको समझ आएगा। Then five kingdom system actually उसके अंदर फिर कुछ मॉडिफिकेशंस आई थी, पहले कुछ फाइव किंगडम्स थे, नेम्स तो सेम थे लेकिन मॉडिफिकेशंस मतलब जिन ऑर्गेनिजम्स को हमने पहले फाइव किंगडम्स के अंदर रखा था उनको चेंज करके फिर हमने कुछ वेरिएशंस लाकर हमने क्या किया था, डिफरेंट कुछ डिफरेंस रखा था हमने, ठीक है। उस डिफरेंस क्या रखा था, पहले वाले फाइव किंगडम सिस्टम में क्या डिफरेंस था, बाद में जो आया था उसमें क्या था, वो पढ़ेंगे। फिर बायनोमियल नॉमेनक्लेचर क्या होता है इसको डिस्कस करेंगे। ये बहुत अच्छे बहुत इंटरेस्टिंग के टॉपिक्स हैं, मैं बता रही हूँ अभी आप इनको बहुत अच्छे से पढ़ लेना, ये टॉपिक्स फर्स्ट ईयर में भी हैं, ठीक है। सो कन्वर्जन ऑफ biodiversity, फिर इनका कन्वर्जन कैसे हो रहा है ये आप देखें, कितनी प्यारी प्यारी आपके लिए पिक्चर्स उन्होंने बनाई है ताकि आपको देख के इनको खुशी मिले, और मैंने यही उठा के अपने थंबनेल पे चिपका दिए।
ठीक है जी। सो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को कि nature has made the man with intelligence and he is always concern with his aims to be achieve. अच्छा जी, नेचर ने, कुदरत ने क्या किया है, इंसान को बनाया है, ठीक है ना। कैसे बनाया है, उसके अंदर इंटेलिजेंस रखी है, उसके अंदर अक्ल रखी है, ठीक है। और हमेशा इंसान जो होता है वो क्या करता है, कोई ना कोई अपना एम रखता है, उसको अचीव करना चाहता है। अगर कोई एक जानवर है तो उसका एम है अपना, अब उसकी उसका पेट भरा रहे ना, खाना उसको टाइम पे मिलता रहे, वो पीता रहे पानी, उसकी जो भी मतलब नीड्स है वो पूरी होती रहे। उन नीड्स को पूरा करना उसका एम है, तो उसको अचीव करने के लिए वो हर कोशिश करता है, ठीक है जी। तो वो आदमी हो या लाइफ हो या कोई एनिमल हो, मतलब हर इंसान का मकसद यही होता है कि उसने क्या करनी है, उसका जो एम है उसको अचीव करना है। एम्स डिफरेंट डिफरेंट तरह के होते हैं, वो नीड्स भी हो सकती हैं और आपकी विशेज़ भी हो सकती हैं, ठीक है। सो यहाँ पे क्योंकि हम बेसिकली साइंस डिस्कस कर रहे हैं तो यहाँ पे नीड्स ही हमारा एम्स होंगे, ठीक है जी। यहाँ पे हम ये नहीं कहेंगे कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ और, और उसकी हम हिस्ट्री डिस्कस करने लग जाएँ, नो। यहाँ पर हम बेसिक जो नीड्स हैं उनको पूरे करते हुए उन एम्स को डिस्कस करेंगे, ठीक है जी। So he designs the things for his purpose into sequences. तो जो इंसान है, जो आदमी है, वो क्या करता है, चीज़ों को इस तरह से डिज़ाइन करता है कि जिस तरह से उसका वो पर्पज़ होती है ना, जैसे वो उसको गेन करनी होती है वो चीज़ें, उस उस सीक्वेंस के अंदर उसको ड्रॉ करता है, उसके अंदर वो डिज़ाइन करता है कि ये चीज़ अगर मैं ऐसे करूँगा तो ये इस तरह से होगी, ठीक है। सिमिलरली जो बायोलॉजिस्ट होते हैं उन्होंने भी क्या किया है, जो सारी डाइवर्सिटी है ऑर्गेनिजम्स की, जितने भी ऑर्गेनिजम्स अर्थ पे रहते हैं, चाहे वो सिंपल हो, चाहे वो जायंट हो, चाहे वो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स हो, उन सब के लिए क्या किया हुआ है, मैप तैयार किया हुआ है, ठीक है जी। मैप क्या होता है, आपको रास्ता बताता है ना, बिल्कुल उसी तरह से। So to understand about the characteristics, ये जो आप कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ने वाले हैं और स्पेसिफिक किसी भी ऑर्गेनिजम्स के इंडिविजुअली अलग से अगर आपको पढ़ना है तो फिर हम उसके लिए आ, क्या कहते हैं कि ये हम क्या कर रहे हैं, आ, कहते हैं कि हमने क्लासिफिकेशन की है, ठीक है। अगर स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म को आपने इंडिविजुअली उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ना है तो हम कहते हैं कि ये हम क्लासिफिकेशन कहते हैं। तो क्लासिफिकेशन आखिर क्या होती है, दर्जा बंदी। अगर आप इसको आई थिंक गूगल करोगे या फिर किसी डिक्शनरी में देखोगे तो इसका जो आई रिमेंबर मैंने किसी एट क्लास में एग्जैक्ट इसका वर्ड याद किया था, I use to think that दर्जा बंदी मतलब इससे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि मतलब क्लासिफिकेशन, फिर भी क्लासिफिकेशन वर्ड से समझ आ रहा है कि it is to classify something, कि आप किसी क्लासेस के अंदर, किसी कैटेगरीज के अंदर, किसी सेक्शंस के अंदर, किसी टाइप्स के अंदर, किसी ना किसी बेस के ऊपर उनको डिवाइड कर दोगे ना। लेकिन दर्जा बंदी, बट यही मीनिंग है क्योंकि मैंने पढ़ा था तो मैंने आप लोगों को भी चले बता दिया। So classification is actually based on similar and dissimilar characteristics what organisms share with each other, and by this biologists can easily study and identify the organisms. तो कुछ ऑर्गेनिजम्स की काफ़ी सारी चीज़ें क्या होती हैं, वो मैच करती हैं, ठीक है। ह्यूमंस की सारी कैरेक्टरिस्टिक्स मोस्टली क्या करती हैं, मैच करती हैं, इसलिए वो एक ही क्लास के अंदर है। मैमल्स की सारी क्लासेस सेम होती है, एनिमल्स की क्लासेस सेम होती है, रेप्टाइल्स की सेम होगी, बर्ड्स की सेम होगी। तो उनकी सिमिलैरिटीज़ की बेस पर उनको एक साथ रखना और जो चीज़ें डिसिमिलर हैं उनकी वजह से उनको अलग करके रखना, ठीक है। तो ये सब किसकी बेस पे कर रहे हैं, सिमिलर और डिसिमिलर क्या है, उनकी खसूसियात हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ हैं, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक है। किसकी हैं, उस ऑर्गेनिज्म की हैं जो एक दूसरे के साथ शेयर कर रहे हैं। शेयर किस तरह से कर रहे हैं, या तो वो सिमिलर है या वो डिसिमिलर है, ठीक है। सो बाय दिस बायोलॉजिस्ट को क्या करना होता है, ऑर्गेनिजम्स को आइडेंटिफाई करना, स्टडी करना आसान हो जाता है, इसलिए वो क्या करते हैं, क्लासीफाई करते हैं। मकसद ये है हमारा क्लासीफाई करने का। तो definition and introduction of biodiversity, definition क्या है, introduction क्या है biodiversity का। Biodiversity is the combination of two words. मैंने पहले भी बता दिया आपको, इसके इंट्रो में बता दिया और इसको बगैर पढ़े बता दिया था, खोल लेती तो शायद और अच्छे से बता देती, <laughs> बट मैंने इसको बगैर देखे ही आप लोगों को बता दिया था, क्योंकि मैं आप लोगों को पहले भी कहती हूँ कि लेक्चर बनाने से पहले मैं इसको रीड नहीं करती हूँ, बस सिंपली मैं क्या करती हूँ, ऑन करती हूँ ये पीडीएफ और मैं लेक्चर बनाना स्टार्ट कर देती हूँ। मैं बस आपके लेक्चर को ऑन करते ही सोच रही होती हूँ कि पहले कौन सा टॉपिक पढ़ाया था, अब कौन सा पढ़ाना है। इसलिए मैंने आपको पहले भी आप लोगों ने फर्स्ट चैप्टर में नोट किया होगा, बीच में से मुझसे कुछ टॉपिक्स मिस हो गए थे तो फिर मुझे वीडियोस स्किप करके फिर वो दूसरी वीडियोस बनाई थी, एंड देन इसलिए काफ़ी लेट हो गया था वीडियोस अपलोड करने में, क्योंकि मुझे लगा था शायद मैंने उनको अपलोड कर दिया है, बट मैंने उनको अपलोड किया ही नहीं था क्योंकि मैंने वो रिकॉर्ड ही नहीं किए थे लेक्चर्स। तो टाइम वेस्ट नहीं करते, ज़्यादा बातें नहीं करते। खैर, biodiversity दो दो वर्ड से मिलकर बना है, जिसका मतलब होता है बायो मीन्स लाइफ, डाइवर्सिटी का मतलब होता है वेरिएशन, जैसा कि मैंने पहले बताया था। तो हम सिंपली कह सकते हैं तो biodiversity और biological diversity is the degree of variation within और among the species exist on different regions of the earth. Earth के डिफरेंट रीजन्स के ऊपर जितनी भी स्पीशीज़ रहती हैं उनकी वेरिएशन की डिग्री कितनी है, मतलब उनमें जो तब्दीली आने की डिग्री कितनी है, वो चीज़ कहलाती है biodiversity या biological diversity. So it is comprised of different organisms. इसके अंदर बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हो सकते हैं, जैसे बैक्टीरियाज हो सकते हैं, प्रोटोजोन्स हो सकते हैं, एल्जी हो सकते हैं, फंजाई, एनिमल्स हो सकते हैं, प्लांट्स हो सकते हैं। तो हमने वेरिएशन की डिग्री पर क्या करना है, स्पीशीज़ जो कि अर्थ में किसी न किसी रीजन पर एग्जिस्ट कर रही हैं उनकी वेरिएशन की डिग्री पर हमने क्या करना है, इनको क्लासिफाई करना है। या फिर अगर सिंपली हम कह रहे हैं कि कोई वो डिग्री किसी भी वेरिएशन की जो कि उसके अंदर होगी या फिर इस किसी स्पीशी के पास स्पीशी के पास होगी, तो वो क्या होगी, वो और वो रह कहाँ रहे होते हैं किसी भी अर्थ के रीजन पे। So the degree of variation within और अमंग द स्पीशीज़, ठीक है, उनके अंदर होगी या स्पीशीज़ के दरमियान में होगी, एग्जिस्ट करेगी कहाँ पे, on different regions of the earth. तो वो चीज़ क्या आती है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एंड biodiversity, ठीक है। सो importance ऑफ biodiversity, इसको मैं रिमूव कर देती हूँ ये ताकि ये क्लियरली हमें समझ आए। So biodiversity uh, provides many beneficial products which includes fiber, oil, dyes, rubber, water, timber, paper and food. तो biodiversity की हेल्प से हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद प्रोडक्ट्स मिलते हैं, जैसे फाइबर, ठीक है, ऑयल है, फाइबर्स होते हैं, ठीक है, आपके फूड में फाइबर्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है, आपकी न्यूट्रिशन में ऑयल का, डाइज होते हैं जिनके थ्रू आप कपड़ों को भी डाई कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को भी कर सकते हैं, मतलब डाइज तो बहुत तरह के होते हैं ना, तो रबड़ का बनाना, वाटर का, टिम्बर का, पेपर हो सकता है या फिर फूड हो सकता है। It also stabilizes the ecosystem by recycling the nutrients, reduces the amount of pollution by means of forest. आ, हमेशा कहा जाता है कि फॉरेस्ट लगाएं, मीन्स पौधा लगाएं, मतलब जहाँ पे फॉरेस्ट वाला एरिया ज़्यादा होगा वहाँ पे पॉल्यूशन कम होती है। इसलिए कहा जा रहा है कि रिड्यूस करेंगे हम पॉल्यूशन का रेट, कैसे रिड्यूस करेंगे, जब हम फॉरेस्ट को इंक्रीज़ करेंगे, मतलब पौधों को ज़्यादा से ज़्यादा लगाएंगे, जितनी ज़्यादा ग्रीनरी होगी उतनी कम पॉल्यूशन होगी, ठीक है। और ऐसी चीज़ें जिनको रिसाइकिल किया जा सकता है, ठीक है, मतलब उनको रीयूज़ किया जा सकता है, तो उनकी हेल्प से हम क्या करेंगे, न्यूट्रिएंट्स को प्रोवाइड करेंगे। So it also stabilizes the ecosystem. कैसे स्टेबलाइज कर रहा है, कैसे मजबूत कर रहा है हमारे इकोसिस्टम को, बाय रिसाइकलिंग द न्यूट्रिएंट्स. जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनको रिसाइकिल कर रहा है। कैसे रिसाइकलिंग हो रहे हैं, जैसे मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देती हूँ। इंसान क्या करता है, ऑक्सीजन को इनहेल करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करता है। लेकिन अगर उसी टाइम पे पौधों को देखा जाए, लाइक डे टाइम पे अगर पौधों को देखा जाए, तो वो क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल करते हैं, अंदर लेते हैं और ऑक्सीजन को एक्सहेल कर रहे हैं। मतलब जो चीज़ हमें चाहिए वो बाहर निकाल रहे हैं, जो चीज़ उनको चाहिए वो हम बाहर निकाल रहे हैं, मतलब हम लोग एक्सहेल कर रहे हैं। तो उनको कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए तो हमने वो एक्सहेल कर ली, तो उन ये रिसाइकिल हो गई चीज़, हमने भी ले ली और उनको भी मिल गई, ठीक है। इसी तरह से उनको ऑक्सीजन नहीं चाहिए और हमें चाहिए तो हम उन्होंने बाहर निकाल दी और वो चीज़ हमें मिल गई, तो ठीक है। तो ये भी न्यूट्रिएंट्स ही होते हैं हमारे पास, ऑक्सीजन हो गई जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड हो गए, तो ये ट्रांसपोर्ट सिस्टम्स हमारे पास चल रहे होते हैं, उनका पार्ट होते हैं, तो ये भी रिसाइकलिंग का प्रोसेस हो रहा है। And reduces the amount of pollution by means of forest. Pollution को कैसे डिक्रीज़ कर रहे हैं हम, फॉरेस्ट को इंक्रीज़ करवा के। So biodiversity also play an important role in drug usage by no no in drug discovery and medical resources.
डिफरेंट डिफरेंट ड्रग्स होते हैं, मेडिसिन इतनी तरक्की क्यों कर रही है? डिफरेंट डिफरेंट जो दवाएं होती हैं वो तैयार की जाती हैं, तो ड्रग्स के लिए जो वर्ड है वो यूज़ होता है फॉर मेडिसिन, ठीक है। अ, तो मेडिसिन, मेडिसिनल रिसोर्सेज में अंदर ज़्यादा वैरायटी लेकर आना, ज़्यादा यूज़फुल चीज़ें, ज़्यादा यूज़फुल प्रोडक्ट्स को तैयार करना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है, उसमें भी biodiversity, ठीक है, उनकी डिस्कवरी के लिए। So medicines from nature account usage by 80% of the world's population. So nature से हमें जो मेडिसिन मिलती हैं, ठीक है, और उसमें से 80% जो होती है, जो वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है वो वही यूज़ करती है। So it also beautifies the nature with lots of trees and animals found in different regions which enhances the tourism, ठीक है। कोई अगर टूर पे आ रहा है, अगर आपका कंट्री बहुत प्यारा है, उसके अंदर फॉरेस्ट है, वो दिखने में उसके अंदर क्योंकि बहुत सारे ट्रीज़ होंगे, एनिमल्स होंगे डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स के अंदर, तो वो आप वो टूरिज्म को भी क्या करता है, इन्हेंस करता है, नेचर को ब्यूटीफुलाइज करता है, ब्यूटीफाइज करता है, सॉरी, ठीक है जी। सो ये हमारे पास कुछ importance है biodiversity की। इससे पहले हमने कुछ introduction और definition डिस्कस की। Now pictorial way of major diversity on earth. तो ये आप देख सकते हैं, ये these are angiosperm plants. अब एंजियोस्पर्म प्लांट्स क्या होते हैं इनको हम डिस्कस करेंगे, अगर ये फर्दर चैप्टर्स में हुआ तो, नहीं हुआ तो मैं आपको इतना बता दूं कि फर्स्ट ईयर के अंदर एंजियोस्पर्म प्लांट्स हैं हमारे पास, हम तब डिस्कस कर लेंगे, ठीक है जी। ये आपके, ये आप देख सकते हैं, जो सिंपली आप कह सकते हैं जो मौसमी फूल होते हैं, these are actually that, ठीक है जी। ये जिम्नोस्पर्म्स हैं, ठीक है, ये देखिए इनके अंदर फ्लावर्स नहीं हैं, इनके अंदर फ्लावर्स हैं, इनके अंदर फ्लावर्स नहीं है, ठीक है। अब है ये हमारे पास हॉर्न वर्ड्स हैं, ये हमारे पास, ठीक है, ये क्लियर हो रहा है अगर तो देखें आप इनको, ये हॉर्न वर्ड्स हैं और उसके बाद ये लिवर वर्ड्स हैं, ये मॉसेज हैं, ठीक है। इनकी आप डायग्राम्स देख लें, ये होते क्या हैं, ये आई इंशाल्लाह इसी चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे। ये हमारे पास पोलर बियर है, ठीक है। ये हमारे पास जो है वो डिज़र्ट होपिंग माउस है, ये मतलब सहरा में रहने वाला माउस है। आप देखें ये कैसा है, क्लियर है, दिख रहा है, वरना अपना बुक खोल के भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। ये कोबरा है, स्नैक जो होता है, ठीक है, और ये ब्लू बर्ड है, ठीक है, ये ब्लू ब्लू सा है, इसलिए, इसलिए इसके कलर के बेस पे इसका नाम रखा गया है। सो ये सारी क्या है, variety of different animals on earth, ठीक है। इसी तरह से ये आपके लिए एक छोटा सा जो है वो लिखा हुआ है कि can you identify other life on earth. ये तो उन्होंने आइडेंटिफाई की है कि ये ये लाइफ जो है वो अर्थ पे एग्जिस्ट कर रही है। आप अपने आसपास देखें और कौन-कौन सी लाइफ है अर्थ पर, और मुझे कमेंट्स में बताएं।
कि आप लोगों को कौन कौन सी लाइफ आपके आसपास अर्थ पे दिख रही है वो बताएं, ठीक है। इस तरह से वो प्लांट्स की फॉर्म में भी हो सकती है, वो एनिमल्स की फॉर्म में भी हो सकती है, वो बर्ड्स की फॉर्म में भी हो सकती है, ठीक है जी, वो ट्रीज़ की फॉर्म में भी हो सकती है, वो जैसे श्रब्स वाले ट्रीज़ वो होते हैं श्रब्स की फॉर्म में भी हो सकती है, हर्ब्स की फॉर्म में हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है जी। सो लाइफ जहाँ जहाँ एग्जिस्ट करती है अगर आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं तो मुझे कमेंट्स में बताएं, नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं। इस चैप्टर के अंदर हम बहुत सी लाइफ को डिस्कस करने वाले हैं, बहुत सारी डाइवर्सिटी होगी, बहुत सारी वेरिएशंस होंगी, बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक जो कि हम डिस्कस करेंगे जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर ही मिल जाएगी, वो होंगे हमारे पास aims and principles of classification. अपना आप लोगों ने बहुत सारे ख्याल रखना है। अभी क्या करना है, जाते ही आपने बुक से ये जो टॉपिक हमने पढ़ा है इसको रीड करना है, जो चीज़ समझ आई उसको अपने दिमाग में बिठा लेना है, जो चीज़ समझ नहीं आई वो मुझसे पूछना है या टीचर से पूछना है आपने, या कहीं से भी सर्च आउट करना है, लेकिन छोड़ना नहीं है, ठीक है। और अपने तीन फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर भी करना है आप लोगों ने। इस वीडियो को जल्दी से अपने तीन फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। मेरे ग्रुप्स को और पेजेस को आप ज्वाइन एंड लाइक कर सकते हैं, जिनकी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। पहली दफ़ा मेरे चैनल पर आएँ तो इनको इसको सब्सक्राइब कर लें। वीडियो में से थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेशन मिली हो तो इसे लाइक करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।